हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम क्लास टेंथ की biology का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन होता है, ठीक है। और वो क्या है, what is dihybrid cross. Dihybrid cross का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है ये आपको आज के इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। अगर आप dihybrid cross के टॉपिक को क्लियर करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज, और ये आपका अपना favourite channel science world by Tushar sir. चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का topic, what is dihybrid cross. देखिए, आपने क्लास टेंथ की केमिस्ट्री जो है उसमें चैप्टर आपने पढ़ा होगा कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, ठीक है। कार्बन एंड इट्स कंपाउंड में बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो इंपॉर्टेंट है, उनमें से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है IUPAC, international union of pure and applied chemistry. अब इस टॉपिक में कुछ बेसिक से टर्म्स आती हैं, वहां पे कुछ आपने नंबरिंग्स को समझा होगा, पढ़ा होगा, मोनो, डाई, ट्राई, टेट्रा, है ना, इस तरीके से। तो आप नोटिस करना यहाँ पे क्या लिखा है शुरू में, डाई लिखा हुआ है। अब डाई किसका इंडिकेशन देता है, केमिस्ट्री की ही बात कर लेते हैं, वो है दो का इंडिकेशन देता है। अगर मोनो होता तो एक का इंडिकेशन देता। लास्ट वीडियो में हमने यही समझा था मोनो हाइब्रिड क्रॉस क्या होता है। आपने अगर इस वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको या फिर आई बटन पर वीडियो का लिंक मिलेगा, आप एक बार जरूर देखिएगा, समझिएगा कि मोनो हाइब्रिड क्रॉस एक्चुअल में क्या होता है, ठीक है। चलिए खैर आगे चलते हैं। तो dihybrid cross का क्या है, बेसिक मीनिंग क्या निकल कर आ रहा है कि दो से रिलेटेड, ये तो हमें पता चल गया भाई दो से रिलेटेड कुछ हमें बात करनी है ना, समझना है। तो ग्रेगर जोन जो मेंडल साइंटिस्ट थे ना, इन्होंने दो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए थे, एक मोनो हाइब्रिड क्रॉस और दूसरा था dihybrid cross. जो dihybrid cross है वो हमारा आज का टॉपिक है कि इसका क्या मीनिंग होता है, ठीक। तो dihybrid cross में बेसिकली मेंडल जो साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या बताया कि भाई दो कैरेक्टर, मैंने आपको स्टार्टिंग बताया ना, डाई किसका इंडिकेशन दे रहा है, दो का इंडिकेशन दे रहा है, यहां पर भी वही चीज आ रही है। तो ग्रेगर जॉन मेंडल जो साइंटिस्ट थे उन्होंने कहा कि भाई जो dihybrid crosses में हमें क्या करना होता है, दो कैरेक्टर की चार फॉर्म के बीच में क्रॉस कराना होता है। कैसे, कौन से कैरेक्टर है देखते हैं उसको। सबसे जो पहला कैरेक्टर है वो है सीड शेप। कौन सा कैरेक्टर उन्होंने लिया, सीड शेप, ठीक है। मटर के पौधे पर उन्होंने काम किया था, मतलब पाइसम सैटिवम पर। क्यों किया था ये भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए इसका आंसर आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, कि why Mendel select pea plant, ठीक है। तो सीड शेप, सबसे पहला कैरेक्टर हम क्या लेकर चल रहे हैं, सीड शेप। अब इस कैरेक्टर की दो फॉर्म होती हैं, first round and second रिंकल्ड होता क्या है, जो मटर के दाने होते हैं ना वो राउंडेड होते हैं, गोल मटर के दाने होते हैं, या फिर कैसे होते हैं, रिंकल्ड होते हैं, मतलब कि थोड़ा टेढ़े मेढ़े से होते हैं, तो उसको हम बोल रहे हैं रिंकल्ड। तो राउंड शेप मिलेगी हमें या रिंकल्ड शेप मिलेगी, लेकिन ये कैरेक्टर नहीं है, कैरेक्टर ये है सीड शेप। इसकी दो फॉर्म्स हैं, राउंड होंगे या फिर रिंकल्ड होंगे। इसी तरह एक दूसरा कैरेक्टर, दूसरा कैरेक्टर क्यों लिख रहे हैं भाई हम, क्योंकि देखिए हेडिंग क्या है, dihybrid cross. तो दो कैरेक्टर की चार फॉर्म के बीच में क्रॉस कराया गया, जिसको हम बोल रहे हैं dihybrid cross. दूसरा कैरेक्टर क्या लिया गया, सीड कलर, ठीक है, सीड कलर। अब सीड कलर में देखिए दो पॉसिबिलिटी होती हैं, येलो सीड और ग्रीन सीड। येलो सीड होंगे और या फिर चलिए इतने इतने सीड तो पता ही आपको, तो सीड कलर येलो और ग्रीन, सीड शेप राउंड और रिंकल्ड। तो दो कैरेक्टर की चार फॉर्म के बीच में जब क्रॉस कराया गया तो उसी का हमने नाम दिया dihybrid cross. तो आई थिंक आपको पता चल गया होगा, बेसिक मीनिंग क्लियर हो चुका होगा कि क्या होता है dihybrid cross. बाकी जो dihybrid cross का पूरा चार्ट है, पूरी जो सीक्वेंस है, किस तरह से उसको रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि एग्जाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उसको हम सेपरेट वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो आई थिंक आज के वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, टॉपिक क्लियर हो चुका होगा। और अगर आपको टॉपिक क्लियर हो गया, बेसिक मीनिंग क्लियर हो चुका है dihybrid cross का, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा और मैक्सिमम शेयर करना मत भूलिए। इसी तरह सपोर्ट करते रहिए आपके अपने favourite channel science world by tushar sir को। आज के वीडियो बस इतना ही। वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स।